इस video में हम देखेंगे कि पैन कार्ड के लिए हमें ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है। यहाँ पर जो तरीका आपको बताने वाला हूँ वो सबसे फास्ट तरीका होगा, जिसमें कि आप अपने पैन कार्ड पर अपनी खुद की फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करके अपना जो पैन कार्ड है वो बना पाओगे। पैन कार्ड की जो फिजिकल कॉपी है वो भी आपको पोस्ट के माध्यम से मिल जाएगी। तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन अगर आप चेक करोगे तो वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा, जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने ये जो वेबसाइट है आ जाएगी, जहां पर हमें एप्लीकेंट टाइप के सेक्शन में आना है। हम नया पैन कार्ड बना रहे हैं, new PAN Indian citizen form number forty nine A वाला जो ऑप्शन दिखाया गया है इसका हमें सिलेक्शन करना है। कैटेगरी के सेक्शन में आकर के इंडिविजुअल का जो ऑप्शन है इसको हमें सेलेक्ट करना है। यहाँ पर टाइटल श्री श्रीमती कुमारी चूज करना है। तो यहाँ पर आप सभी को मैंने स्क्रीन पे दिखा रखा है कि आपका जो नेम है उसमें आपका फर्स्ट नेम, मिडिल नेम, इसी के साथ में लास्ट नेम क्या होगा इससे आप अंदाजा लगा सकते हो। अगर आपके नेम में मिडिल नेम नहीं है तो मिडिल नेम का जो सेक्शन है इसको आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हो। इसके बाद में डेट ऑफ बर्थ के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आपको कैलेंडर के ऑप्शन पे क्लिक करके सबसे पहले तो ईयर सेलेक्ट करना है, फिर मंथ चूज करना है और इसके बाद में जो भी डेट है सेलेक्ट करोगे और यहाँ पर अपनी जो ईमेल आईडी है, मोबाइल नंबर है फिल करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर रजिस्ट्रेशन होने के बाद में आप सभी को एक टोकन नंबर प्रोवाइड किया जाता है, इसको आपको अपने पास में नोट करके सुरक्षित करके रख लेना है। तो यहाँ पर हम continue with PAN application form इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। पैन कार्ड को आज की डेट में तीन तरीके से बनाया जा सकता है, जिसमें कि कई सारे लोग यहाँ पर जो ऑप्शन है सिलेक्शन गलत तरीके से कर लेते हैं, जिसकी वजह से उनके पैन कार्ड पर उनकी जो फोटो है सिग्नेचर अपडेट होकर के नहीं आते हैं। तो यहाँ पर आपको जो सेकेंड ऑप्शन दिया गया है submit scanned images through e sign, तो हमें इसी ऑप्शन का सिलेक्शन करना है। और इसके बाद में आप सभी को अपने आधार कार्ड के जो लास्ट के डिजिट हैं फोर, वो आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में फुल नेम ऑफ एप्लीकेंट के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आप देखोगे कि आपका जो नेम है वो रजिस्ट्रेशन पेज से ऑटोमेटिक सेम उसी तरीके से आ चुका है। बाकी यहाँ पर मेल फीमेल जो भी जेंडर है सेलेक्ट करोगे। रजिस्ट्रेशन नंबर मैंडेटरी नहीं है, ये हमारे पास है भी नहीं, इसको ऐसे ही स्किप छोड़ देना है। अब यहाँ पर पूछा जाता है कि क्या इससे पहले आपका जो नेम है कभी भी चेंज हुआ है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, नो के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। डिटेल ऑफ पेरेंट के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आप सभी को पहले तो ये पूछा जाता है कि यहाँ पर आप अपना जो पैन कार्ड है उस पर मदर का नेम आप चाहते हो। अगर आप सिंगल पेरेंट हो तो आप यहाँ पर यस के ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपने पैन कार्ड पर मदर का जो नेम है वो ऐड करा सकते हो। बाकी सारे लोगों के लिए ये ऑप्शन नहीं है, नो के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर अपने फादर का जो नेम है, जैसे आपने अपना नेम इंटर किया है, first name, middle name, last name, कुछ इस तरीके से अलग अलग बॉक्सेस में इंटर करना है। मदर का जो नेम है हालांकि ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो इसे एंटर कर सकते हो, वैसे आप स्किप भी कर सकते हो। तो अब आप देखोगे कि यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आप अपने पैन कार्ड पर क्या फादर का नेम प्रिंट चाहते हो या फिर मदर का नेम प्रिंट चाहते हो। तो यहाँ पर मैं फादर का ही चाहता हूँ, यहाँ पर मैंने सिलेक्शन किया है। जैसे ही नेक्स्ट की टैब पे क्लिक किया है तो हमारे सामने अगला जो पेज आता है वो है सोर्स ऑफ इनकम का। जैसे कि आप जॉब करते हो, सैलरी से आपकी इनकम है, तो यहाँ पर आपको अपने अकॉर्डिंग सिलेक्शन करना है।
इसके बाद में आप सभी से पूछा जाता है कि आप अपने पैन कार्ड पर कम्युनिकेशन का जो एड्रेस है वो क्या रखना चाहते हो। बाकी मोस्टली लोग अपने घर के पते पर पैन कार्ड को चाहेंगे, तो यहाँ पर रेसिडेंस का जो ऑप्शन है इसे ही हमें सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आप सभी को अपने घर का कंप्लीट जो एड्रेस है, सबसे पहले तो हाउस नंबर, बिल्डिंग का जो भी नेम है, इसी के साथ में रोड स्ट्रीट नेम या फिर पोस्ट ऑफिस का जो नेम है यहाँ पर आपको फिल करना है। इसके बाद में सब डिस्ट्रिक्ट के सेक्शन में आना है, अपने तहसील का नेम यहाँ पर फिल करना है और अपने एरिया का जो पिन कोड है आपको फिल करना है। जिप कोड का जो ऑप्शन है वो ऑप्शनल है, इसको ब्लैंक छोड़ देना है। ऑफिस एड्रेस के सेक्शन में आना है। यहाँ पर अगर आपने ऑफिस का एड्रेस ऊपर सिलेक्शन किया है तो आपको इंटर करने की जरूरत है, बाकी लोग इसे स्किप कर सकते हैं। अब एड्रेस के बाद में टेलीफोन नंबर, ईमेल आईडी के सेक्शन में आना है। यहाँ पर अपने कंट्री का जो कोड है, जैसे कि मैं इंडिया से हूँ, सिलेक्शन करना है। आपको डायरेक्टली यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल करना है और अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर आपको दर्ज कर देना है। कोई भी व्यक्ति है जो माइनर है जिसका पैन कार्ड अगर आप बना रहे हो तो उसमें आप सभी को अपना एक रिप्रेजेंटेटिव यानी कि गवाह ऐड करना होगा और यहाँ पर हम नो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। तो इस तरीके से अब आप देखोगे कि हमारे सामने एओ कोड, एरिया कोड को फिल करने का जो पेज है वो आ चुका है। तो यहाँ पर किसी किसी केस के अंदर आप सभी का जो एरिया कोड है, एओ कोड है, वो ऑटोमेटिक यहाँ पर पॉपुलेट हो जाता है। लेकिन अगर आपको यहाँ पर अपनी जो डिटेल्स वो फेच नहीं होती, नहीं दिखाई देती हैं, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जैसे कि हम एक इंडियन सिटीजन है, यहाँ पर जो बॉक्स दिया गया है इस पर हम क्लिक करेंगे, अपनी जो स्टेट है सेलेक्ट करेंगे, सिटी का जो नेम है यहाँ पर हमें चूज करना है। तो यहाँ पर हमने फेच के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो हमारे सामने आप देखोगे कि डिस्क्रिप्शन के सेक्शन में कई सारे एरिया कोड, एओ कोड की एक पूरी ही लिस्ट आ चुकी है, जहां पर एडिशनल डिस्क्रिप्शन के सेक्शन में आप देखोगे कि कौन सा आपका एरिया कोड, एओ कोड होगा, यहां पर आपको मेंशन किया गया है। यहां पर इस तरीके से आपको सिलेक्शन करना है। इसके बाद में आपको नेक्स्ट की टैब पे क्लिक करना है। अब इसी के साथ में अगले पेज पर आप आते हो तो यहाँ पर ये जो पैन कार्ड आप बना रहे हो इसके लिए आपको कोई ना कोई एक दस्तावेज देने की जरूरत होगी। तो जैसे कि हमने यहाँ पर प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी की टैब पे क्लिक किया है तो यहाँ पर अगर आपके पास में ड्राइविंग लाइसेंस है, इसी के साथ में आपका पासपोर्ट बना हुआ है, बाकी कई सारे एडिशनल डॉक्यूमेंट भी यहाँ पर दिखाए गए हैं, तो आधार यहाँ पर लग जाता है, तो मैंने यहाँ पर आधार सेलेक्ट कर दिया है। इसी के साथ में प्रूफ ऑफ एड्रेस में भी बाकी कई सारे आईडी प्रूफ भी यहाँ पर दिखाए गए हैं, तो इसमें भी हम एड्रेस में आधार सेलेक्ट कर देंगे। इसके बाद में proof of date of birth के सेक्शन में आप आओगे तो यहाँ पर हम आधार सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में आप सभी को डिक्लेरेशन के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आप सभी को हिमसेल्फ वाला जो ऑप्शन दिखाया गया है इसको चूज करना है और आप जिस भी स्थान पे हो यहाँ पर टाइप करेंगे और डेट पहले से फिल है। अब इसके बाद में आप सभी को अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर की टैब पे आना है। यहाँ पर आप सभी को अपनी जो पासपोर्ट साइज की जो फोटो है वो अपलोड करना है। तो कई सारे लोगों को दिक्कत आती है कि यहाँ पर फोटो को जब अपलोड करते हैं तो फोटो यहाँ पर अपलोड नहीं होती है, उन्हें एरर पेज देखने को मिलता है कि फोटो उनकी साइज की नहीं है। तो इसके लिए आप सभी को क्या करना है, ब्राउजर अपना ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है sarkari dna. जैसे आप सर्च करोगे तो आप सभी के सामने जो पहली वेबसाइट आएगी sarkari D N A dot com. इसमें आप देखोगे कि नीचे की तरफ आपको दिखाया गया है पैन कार्ड फोटो सिग्नेचर वाला जो ऑप्शन है कि फोटो को आप चूज करोगे और फोटो का जो डायमेंशन है आप यहाँ पर एंटर करोगे। इसके बाद में गेट फोटो के टैब पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी जो फोटो है जिस भी साइज की आप बनाना चाहते हो यहाँ पर आपकी जो फोटो है वो जनरेट हो जाएगी। इसी तरीके से आप यहाँ से सिग्नेचर को भी करेक्शन कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमारी जो फोटो है वो सक्सेसफुली अपलोड हो चुकी है। अब यहाँ पर सिग्नेचर को अपलोड करने की ज़रूरत होगी, उसको भी हम यहाँ पर चूज करेंगे। तो यहाँ पर आप देखोगे कि दोनों चीज़ें हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में जो भी आपने डॉक्यूमेंट सिलेक्शन किए हैं, जैसे कि मैंने आधार ही सेलेक्ट किया था तो मुझे केवल एक फाइल चूज करने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपने मल्टीपल डॉक्यूमेंट अलग अलग सेलेक्ट किए हैं तो यहाँ पर आपको एक रो दिखाई गई है। आप एक डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद में ऐड डॉक्यूमेंट के टैब पे क्लिक करोगे तो एक अदर डॉक्यूमेंट ऐड करने का जो ऑप्शन है वो आ जाएगा। तो ध्यान रखना है ई आधार यहाँ पर आपको अपलोड नहीं करना है। अगर आप ई आधार अपलोड भी कर रहे हो तो उसको सबसे पहले तो आप सभी को पासवर्ड जो प्रोटेक्टेड है उसको रिमूव करना है, तो वो भी आप हमारी वेबसाइट से कर सकते हो। इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर सबमिट की टैब पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप हमारे सामने जो भी हमने फॉर्म के अंदर इंफॉर्मेशन दर्ज की है वो एक समरी पेज आ जाता है, जिसमें कि सबसे पहले Aadhaar number first eight digit वो हमें यहाँ पर एंटर करना है। सारी डिटेल्स को एक बार आपको अच्छे तरीके से मिलान कर लेना है। कोई भी अगर करेक्शन है, कोई गलती से आपने गलत इंफॉर्मेशन ऐड कर दी है तो एडिट का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करके अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो करेक्ट कर सकते हो। बाकी अगर सारी ही चीज़ें सही लगती हैं तो आपको यहाँ पर प्रोसीड की टैब पे क्लिक करना है। तो आप सभी के सामने एक पेमेंट गेटवे आ जाएगा। तो यहाँ पर जैसे कि हमने पेटीएम के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो यहाँ पर आप देख सकते हो वन हंड्रेड सेवन रुपीज़ आपको पेमेंट करना है, जिसमें कि फिजिकल पैन कार्ड आपके घर के पते पर वो भी मिलने वाला है। I agree करना है, प्रोसीड पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको पे कंफर्म की टैब पे क्लिक कर देना है। इतना करते ही पेज ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट होता है। आप सभी के सामने पेमेंट करने के कई सारे मेथड आ जाते हैं। अब जैसे कि हम डेबिट कार्ड के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं, कार्ड नंबर एंटर करना है, एक्सपायरी एंटर करना है, सी वी वी, तो यहाँ पर हम पे के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, हम रिडायरेक्ट हो जाते हैं। जहाँ पर हमारा जो ट्रांजेक्शन I D है वो आप देखोगे कि इसके अंदर आप सभी को मेंशन दिख जाता है। अब आपको क्या करना है, पेज में नीचे की तरफ आना है, कंटिन्यू का जो ऑप्शन दिया गया इस पर क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने आधार ऑथेंटिकेशन का जो पेज है वो आ जाता है। जहां पर आप नीचे की तरफ आओगे तो यहां पर आप देखोगे कि आधार के थ्रू अब हमें ऑथेंटिकेशन करने की ज़रूरत है, जिसमें कि टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करने के लिए इस आइकन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर ऑथेंटिकेट के टैब पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर ओ टी पी ऑथेंटिकेशन का जो ऑप्शन दिया गया है इस पे हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमारे आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक वेरिफिकेशन के लिए ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी हम यहाँ पर फिल करेंगे। Then यहाँ पर हम सबमिट की टैब पे क्लिक करेंगे और अब आप देखोगे कि हमारे सामने ई साइन करने का जो पेज है वो आ चुका है। तो जैसे हमने क्लिक किया है तो प्रोटीन करके जो एन एस डी एल की वेबसाइट है ई साइन करने के लिए, आप उसी पर आ जाते हो। आई हेयर बाय अथराइज के ऑप्शन पे क्लिक करना है, अपना जो बारह डिजिट का आधार नंबर है वो इंटर करना है और यहाँ पर सेंड ओ टी पी की टैब पे क्लिक करना है, वो ओ टी पी यहाँ पर फिल करना है और वेरीफाई ओ टी पी की टैब पे क्लिक कर देना है। यानी कि ऑथेंटिकेशन ये करने के बाद में आपकी जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाती है। आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का पासवर्ड को इंटर करने का जो पेज है वो आ जाता है। अब यहाँ पर ये जो पासवर्ड है आपको नहीं पता होगा, इसके लिए आपको बता दूं कि आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वही यहाँ पर एंटर करना है, कोई भी सिंबल्स का यूज नहीं करना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि अब आप सभी के सामने एक पी डी एफ फॉर्म आ चुका है, जिसमें कि आपने जो सिग्नेचर किए हैं, आपने जो फोटो अपलोड की है वो आप देखोगे कि इसमें सारी चीजें मौजूद हैं। अभी आप देखोगे कि इसमें आप सभी का जो एक्नॉलेजमेंट नंबर है वो मेंशन किया गया है और यहाँ पर ये जो फॉर्म है आप अपने पास में सुरक्षित करके रख सकते हो। देखोगे कि यहाँ पर no need to forward physical document यहाँ पर मेंशन किया गया है, तो यानी कि इस डॉक्यूमेंट को आपको कहीं पर भी भेजने की जरूरत नहीं है। आपका जो पैन कार्ड है पाँच से छह दिनों के अंदर जनरेट हो जाता है, जिसके बाद में आपको एस एम एस के माध्यम से नोटिफिकेशन आ जाता है और आपका जो पैन है उसकी एक डिजिटल कॉपी आपके ईमेल पर सेंड कर दी जाती है, जिसको आप कहीं पर भी यूज कर सकते हो, लगा सकते हो। बाकी आपका जो फिजिकल पैन कार्ड है दस से पंद्रह दिनों के अंदर आपके घर के पते पर पोस्ट के माध्यम से आ जाता है, या फिर आपको चेक करना है कि आपका जो पैन कार्ड है वो बना है या नहीं बना है, तो इसके लिए इनकी वेबसाइट पर एक ट्रैक पैन कार्ड का जो ऑप्शन है वो दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप यहाँ पर अपना जो पैन कार्ड है उसका जो स्टेटस है वो जान सकते हो। और यहाँ पर पैन का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके बाद में पैन कार्ड का जो रेफरेंस नंबर आपको दिया गया है वो यहाँ पर एंटर करना है और सबमिट की टैब पे क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आप देखोगे कि आपका जो पैन कार्ड है उसका जो करंट स्टेटस होगा वो आपको जानने को मिल जाएगा। जैसे कि हमारा जो पैन कार्ड है आप देखोगे कि वो जनरेट हो चुका है, यहाँ पर पैन नंबर देखने को मिल जाता है। बाकी ईमेल अगर आप चेक करोगे तो ईमेल पर आपको कुछ इस तरीके का पी डी एफ में पैन कार्ड मिल जाता है, जिसको भी आप यहाँ पर अपनी जो डी ओ बी है एंटर करके ओपन करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपके जो पैन कार्ड का लेटर है वो आपको देखने को मिल जाता है। अब ये जो पैन कार्ड है इसको भी कहीं पर भी अगर आपका कोई काम रुक रहा है तो इसको लगा करके अपना जो काम है वो कर सकते हो। बाकी फिजिकल पैन कार्ड आपके घर के पते पर इसी के साथ में सेंड कर दिया जाता है। तो इस तरीके से आप सभी लोग अपना जो पैन कार्ड है वो घर बैठे ऑनलाइन प्रोसेस से बना पाओगे। यहाँ पर आपको कोई भी डॉक्यूमेंट भेजने की जरूरत नहीं है। ये जो एप्लीकेशन है गवर्नमेंट के पास में रिव्यू के लिए जा चुकी है, जिसमें कि आपका जो पैन कार्ड है फोर से फाइव डेज के अंदर ही जनरेट हो जाता है। आपको ईमेल पर एक डिजिटल कॉपी मिल जाती है, जिसके जरिए कहीं पर भी अगर आपका कोई भी काम रुक रहा है तो आप वो जो कॉपी है लगा सकते हो। वीडियो का डिस्क्रिप्शन अगर आप चेक करोगे तो वहां पर हमारे जो अन्य वीडियो हैं उनके जो लिंक है आपको मिल जाएंगे। बाकी आज का वीडियो आप सभी को कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताना। ये जो वीडियो है आप सभी लोग अपने फ्रेंड और फैमिली में जरूर शेयर करना। हम मिलते हैं अपने एक नए वीडियो में एक नई इंफॉर्मेशन के साथ में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।